इंडिन कल्चर विविद्धा से परिपूर्ण है यहां का रहन सहन, खाना पिना, म्यूजिक, डान्स, फेस्टिवल पूरी दुनिया से बिलकूल अलग है युनीक है लेकिन मैं आप और बाकी सभी इस कल्चर को इस संस्कृति को धेरे धेरे मरता हुआ देख रहे हैं वेस्टन एजिशन ने यहां के लोगों के मन में एक ऐसी चवी बनाई जिसके बाद भारतिय संस्कृति के महता लोगों में कम होती जा रही है जहां हमें अपने भारतिय कहलाने और यहां की संस्कृति को अपनाने में गर्व महसूस होना चाहिए था अब हमें शरम आने लगी है खास तोर पर मैंने देखा है अपने आसपास के जन जीज को जो शायद ही जन एक्स के खयालों से इतिफाक रखते होंगे यह generation gap नहीं बलकि मेरे according culture gap है westernization का सबसे जादा impact दिखता है हमारे पहनावे और हमारे खाने पे हमारे girls and boys ने बे हिचक western कपड़ों को अपनाया है जिसमें कोई गलत बात भी नहीं है लेकिन हमें समझदारी दिखानी चाहिए इन कपड़ों को पहनते वक्त अभी हाल में ही उडिसा के पुरी में जगनाथ टेंपल ने लोगों के लिए dress code जो है वो लागो कर दिया है जिसके according जो भक्त है उन्हें decent कपड़े पहनने के बाद ही मंदिर में entry मिलेगी अब आलम यह है कि लोग जो है वो दिख रहे हैं और इसके advantages क्या है और disadvantages क्या है Westernization का मतलब क्या होता है इसके definition proper देख लेता है Britannica Encyclopedia के अनुसार Western European जो practices है और उसके culture को adopt करना या तो influence होके या तो किसी के force में आके वो होता है Westernization Indian scenario की बात करें तो इंडिया में जो Westernization हुआ है basically वो हुआ है दो-तीन चीजों से first हुआ है जब British ने इंडिया को conquest किया वो यहाँ पर आया और अपने साथ अपना culture ले के आया सारी चीज़े culture में आती है education हो गया पहनावा ओढ़ावा lifestyle everything second, अब modern times में जब students बाहर पढ़ाई के लिए जा रहे है higher education तो वहाँ पर उनका जो सामना होता है वो Westernization से होता है वहाँ की freedom से होता है वहाँ की रहन से होता है और जब वो इंडिया वापस आते हैं तो वो culture साथ लेकर आते हैं उनके lifestyle में और साथी उनकी wives, उनके बच्चे, उनके lifestyle में भी Westernization जो है वो enter कर जाता है third है जो यहाँ की local public है वो films और televisions को देखते हुए जो Westernization है वो adopt कर रही है वहाँ का रहन सेहन, वहाँ का कपड़े और धीरे धीरे इंडियन culture जो है उसके अंदर Western चीज़े mix होती जा रही है और इंडियन culture mix उसके अंदर mix नहीं हो रही है बलकि इंडियन culture isolate होता जा रहा है United States जो है 20th century में ऐसा सबसे important exporter था Westernization का जिसने Asia, Central और South America, Africa में Westernization को promote किया जहाँ पर जो European countries थी और बाकी जो वहाँ पर colonization हुआ तो वहाँ पर भी इसका जो culture United States का धीरे धीरे इस continents और countries में पहुँच गया films, popular music, fashion जो है वो दीरे दीरे इन continents में, Asia में, Africa में, जो American है, South American countries वहाँ पर लोग अडॉप्ट करने लगे और दीरे दीरे Westernization जो है हर जगा शुरू हो गया और इंडिया में भी इसी वज़े से हुआ इंडिया में Westernization कैसे हुआ? सबसे पहले है कि इंडिया के एक बहुत ही खास बात है कि एक secular nation है यहाँ पर किसी को भी किसी भी religion को follow करने की आजादी है अगर आप हिंदू हैं तो आप बाद में Islam follow कर सकते हैं, Christianity follow कर सकते हैं किसी भी चीज़ की पाबंदी नहीं है आपके belief को, religious belief को यहाँ पर 100% आजादी मिलती है जिसके वज़े से यहाँ पर लोग other religion और उससे जोड़ी जो practices है उसको भी easily adopt कर लेते हैं Western civilization जो है वो लोगों में most evolved civilization की तरह देखा जाने लगा इंडिया में क्योंकि जब यहाँ पर Britishers आए तो लोगों को यह लगा कि अच्छा European countries जो है हमसे जादा evolved है वहाँ पर science and tech है वहाँ पर लोग जादा free महसूस करते हैं तो शायद यह evolved civilization होगी Thousand year जो Indian culture थी वो धीरे-धीरे gradually change होने लगा और humanism, equality और secularism जैसी चीज़े जो Indian culture को खास बनाती है धीरे-धीरे वो कम होने लगी जो westernization का सबसे ज़्यादा impact है वो कहाँ दिखता है metropolitan cities में जहांके लोगों को जो पैसे है उनके पास ज़्यादा है और वो ज़्यादा जल्दी influence होते है western culture से क्योंकि उनके पास excess है of money और westernization के आने के बाद ऐसे cities में और कुछ smaller cities में जो Indian culture का main feature है जैसे joint families, marriage, social system, caste system ये सारी चीज़ें कम होने लगी या खतम ही हो गए joint families का concept तो मुझे लगता है 10% ही शायद रह गया होगा advantages क्या है? देख लेते है evil system कुछ है इंडिया में थे I mean वो ban हो गए जैसे sati system या फिर untouchability, चुआ छूत की भावना और widow remarriage जो Britishers आये तो उन्होंने ये सारी चीज़ें शुरू की तो इसे एक चीज़ तो अच्छी होगी कि ये चीज़ें कभी भी सही नहीं थी और westernization और उसके thoughts और beliefs को लेकर ये सारी चीज़ें बंद हो गई knowledge जो है वो मिली लोग modern हुए knowledge की चीज़ की freedom of expression, आप अपनी बात खुले तोर पे कह सकते हैं, आप लिख सकते हैं, अपनी beliefs को लोगों को बता सकते हैं बिना डर के तो ये सारी चीज़ें जो है वो तो अच्छी हुई education आया, तो science and tech आया western culture से ही आया है और हमारी जो scientific mindset थी वो बहुत ज़ादा improve हुई और आज हम science and tech के field में इतना excel कर पाए, वो just because of education art में भी हुआ है और बाकी fields भी में भी हुआ है लेकिन science and tech जो है वो सबसे ज़ादा westernization के वज़े से यहाँ पर आया caste system जो है वो बिल्कुल reduce हो गया आज के बच्चों को गर आप पूछोगे generation के बच्चों को तो वो caste system में इतना believe नहीं करते, marriages जो है वो out of caste जाके लोग कर रहे हैं या फिर छुआ छूट की भावना नहीं है कोई higher caste, lower caste ऐसी चीज़े कम हो गई है women's को बहुत ज़ादा आजादी मिली वो अपने aspirations और अपने aims, goals को achieve कर पा रहे हैं उन्हें कहीं जाने में बना ही नहीं है जो पहले जो Hindu system था, Indian system था उसमें बहुत ही conservative system था women के लिए वेदिक culture की बात नहीं कर रहे हैं हम लेकिन उसके बाद के time से हमने देखा कि women को subjugate किया गया Indian culture में जो कि western nation के आने के बाद सती system हटा, video remarriage से शुरू हुआ और अब women को बहुत ज़ादा freedom है हर fields में health and sanitation इंप्रू हुआ बाहर के countries में अगर आप देखें तो health and sanitation को बहुत ज़ादा महतो दिया गया, सफाई को बहुत ज़ादा महतो दिया गया, जो कि Indian culture में बहुत पहले से था, लेकिन धीरे धीरे ये reduce हो गया और हम Indians को सफाई के मामले में पूरी दुनिया में जो है, वो बदनामी जेलनी पड़ती थी जब भी foreigners यहाँ पर आते थे तो एक चीज़ लेकर जाते थे कि इंडिया भारत बहुत ज़ादा गंदा है यहां के लोग गंदगी फैलाते हैं अब चीज़े धीरे धीरे बदल रही है लेकिन हा, health and sanitation जो की एक अच्छी सेहत के लिए भी ज़रूरी है हमें westernization से मिला disadvantages देखें तो सबसे पहले इंडियन कल्चर से हमारा alienation हो रहा है हमें धीरे धीरे अपनी संस्कृती जो है हम भूल रहे हैं, हमें ना ही श्लोक याद है, ना ही हमारे पाथ याद है ना ही हमें कविताय याद है ना ही हमें अपने Indian poets Indian writers के बारे में पता हे हम ज़ाधा तर जानते है western poets, western writers और उनके achievements के बारे में हमें ज़ाधा महसूस होता है हम घर में भी Indian culture को follow नहीं कर रहें पहनने में भी हम सलवार कमी साडी को भूलते जा रहे हैं, सिर्फ special occasion के लिए बच गई हैं चीज़े, लेकिन mostly day to day में हम क्या पहनते हैं, even मैंने भी जो t-shirt पहनी है, वो western culture का एक प्रतीक है, तो इस वज़े से alienation हो रहा है हमारे Indian culture का, variety of cuisines, ये actually एक advantage है, लेकिन disadvantage अगर हम द cuisines थे, वो भोलते जा रहे हैं, मैंने तो सिर्फ epic channel में देखा है, जब हमारे महराजा या फिर historical चीज़ों में कुछ खास-खास dishes होती थी इंडिया में, जो अभी लुप्त होती जा रही है, तो मुझे भी लगता है कि हम अपनी नानी दादी से जो चीज़े हैं, खाना पक westernization के वज़े से हम उनसे जादा influence हो गए कि वहाँ की life जादा बहतर है, जिससे जब एक student बहार जाता है, वहाँ settle होता है, तो उसका friend, उसकी जो peer group है, वो भी उससे influence होती है और वो भी बहार जाती है, जिसके वज़े से इंडिया की जो talents हैं, जो यहाँ पर use करके हमारी country को growth उससे मिलता, वो अब growth जो है वो नहीं मिल रही है, तो ऐसी जो brain drain है, इसका भी एक वज़ा है westernization, तो हमने यहाँ देखा disadvantages of westernization, आपको मुझे कुछ और disadvantages बताने हैं, अगर मैंने यहाँ पर cover नहीं किया है, कम से कम आप comment तो करेंगे मेरे videos पे, तो चलिए बस आज के लिए See you soon, thank you so much.